नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप new Aadhar Card बनवाए हैं या फिर आधार कार्ड में किसी प्रकार का अपडेट करवाए हैं और आप Enrollment Slip Se Aadhar status check करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक बने रहना है, क्योंकि इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीका से बतलाने वाला हूं और जो भी बतलाने वाला हूं 100% आप आधार कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हैं बहुत आसान तरीका से। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको आधार कार्ड का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको इस प्रकार से चले आना है और इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस प्रकार से नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा check enrolment and update status. तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए दोस्तों, अपना एनरोलमेंट आईडी नंबर को इस बॉक्स में आपको टाइप करना होगा। तो दोस्तों एनरोलमेंट आईडी नंबर क्या होता है, किस जगह पे लिखा हुआ रहता है, कहाँ पे लिखा हुआ रहता है, तो उसका जानकारी हम इस वीडियो में आपको हम दे देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप आधार कार्ड में किसी प्रकार का अपडेट करवाए हैं या फिर new Aadhar Card बनवाए हैं तो इस प्रकार का आपको एक रिसीविंग मिला होगा और इस रिसीविंग में आपको यहाँ पे देखिए एनरोलमेंट आईडी नंबर दिया हुआ रहता है और इस जगह पर यहाँ पे डेट और टाइम यहाँ पे दिया हुआ रहता है कि किस डेट में आप अपडेट करवाएं या किस डेट में आप यहाँ पे new Aadhar Card बनवाएं, उसका यहाँ पे डेट और टाइम दिया हुआ रहता है। तो यही दोनों चीज को आपको वहां पे टाइप करना होगा। तो किस प्रकार से आपको वहां पे टाइप करना होगा वो चीज को आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ पे ध्यान नहीं देते हैं तो आप जो है कि स्टेटस को चेक नहीं कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो है कि इनरोलमेंट और यहाँ पे टाइम टेबल जो भी है उस डेट या टाइम को हम किस प्रकार से वहां पे टाइप करना है वो चीज को आपको यहाँ पे ध्यान देना है। तो चलिए सबसे पहले जो कि इस बॉक्स में एनरोलमेंट आईडी नंबर को टाइप कर लेते हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे डेट और टाइम को किस प्रकार से आपको टाइप करना है। तो चलिए सबसे पहले एनरोलमेंट आईडी नंबर को टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, एनरोलमेंट आईडी नंबर को टाइप कर लिया। अब टाइप करने के बाद जो कि यहाँ पे अब डेट और टाइम को किस प्रकार से टाइप करना है तो सबसे पहले हम वो चीज को हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए Enrollment Slip पर आपको इस प्रकार से डेट और टाइम यहाँ पे यहाँ पे दिया हुआ रहेगा इस प्रकार से। तो यहाँ पे सबसे पहले जो कि यहाँ पे दिन दिया हुआ रहेगा, उसके बाद महीना, उसके बाद यहाँ पे ईयर्स। तो सबसे पहले आपको क्या करना हो तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ 6 नवंबर 2019। तो आपको क्या करना होगा, तो वहां पे आपको सब टाइप क्या करना है, 2019 आपको टाइप करना है। उसके बाद जो कि आपको महीना के नाम को टाइप करना है, उसके बाद दिन को, यानी आपको उल्टा वहां पे टाइप करना होगा। तो चलिए हम टाइप करके हम आपको दिखा देते हैं।
तो यहाँ पर देखिए डेट को टाइप कर लिया, उसके बाद देखिए अब टाइम को किस प्रकार से टाइप करना होगा, तो टाइम को हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए टाइम जो है कि इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे जो है कि जो भी आपको टाइम यहाँ पे लिखा हुआ रहा है इसी प्रकार से आपको वहां पे टाइप कर देना है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ सोलह और उसके बाद बीस, उसके बाद तैतालीस। आपको यहाँ पे इसी प्रकार से यहाँ पे टाइप करना होगा, स्पेस देने की कोई जरूरत नहीं है, नहीं कोमा लगाने की कोई जरूरत नहीं है। जिस प्रकार से यहाँ पे लिखा हुआ है उसी प्रकार से आपको वहां पे टाइप करना होगा। तो चलिए हम टाइप कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों टाइप कर ली इस प्रकार से। टाइप करने के बाद आपको क्या करना होगा, तो यहाँ पे देखिए कैप्चा कोड जो दिख रहा है इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर लेना है। तो चलिए हम टाइप कर लेते हैं। टाइप करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा संबित। संबित के बटन पे आपको क्लिक करना होगा इस प्रकार से। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों स्टेटस जो है कि इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों यहाँ पे जो है कि आधार कार्ड में हम अपडेट करवाए हैं, तो यहाँ पे देखिए कंप्लीट यहाँ पे लिख दिया है, कंप्लीट आपका हो गया है। और यहाँ पे देखिए बताया कि आधार कार्ड आपका अपडेट हो गया आधार कार्ड में। आप जो है कि इस वेबसाइट पर जाकर आधार कार्ड को आप आसान तरीका से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है कि आप यहाँ से स्टेटस को चेक कर सकते हैं अपना enrollment आईडी नंबर से। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।